लिए परिख्छा में अगर पास होना है तो B.E. पर इच्छा में पास होने के लिए कितना नमबर लाना होगा तो दोस्तों मैं आपको उता दू कि अगर आप B.E. पर इच्छा में पास होना चाहते हैं तो B.E. पर इच्छा में पास होने के लिए आपको 100% में से 36% नमबर लाना होगा यहीं कि अगर आपका 100 नमर का पेपर होता है ता आपको 100 में से 36 नमर लाना होगा अगर आपका 75 नमर का पेपर होता है ता आपको 75 में 27 नमर लाना होगा अगर आपका 50 नमर का पेपर होता है ता आपको 50 में से 18 नमर लाना होगा दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि B.A. पर इच्छा में पास होने के लिए कितना नमर लाना होगा आगे दोस्तों हम लोगों रिजल्ट के बाद हम सुझानेगे कि B.A. पर इच्छा में किस सेवेट में कितना नमर आने पे पास होते हैं कि सेवेट में कितना नमबर आने में फिल होते हैं और कि सेवेट में कितना नमबर आने में बैक लगता है सब कुछ हमने रिजल्ट के बाद हम से जानेंगे तो यह बिना किसी देरी के हमने शुरू करते हैं और रिजल्ट के बाद हम से जानते हैं यहां पर दूस्तों आप दे सकते हैं आपको इसामने पहला जल्टा है यहां पर दूस्तों आप दे सकते हैं कि आपका तीन समेट का पेपर हुआ है History, Political Science or Sociology यहां पर दूस्तों Worcester, Second Semester, Second Semester, दोनों समेटरे में आपका 100-100 consistency म OS नमर का पेपर हुआ है यहां पर दूस्तों आप दे सकते हैं कि History के अंदर आपका first semester में 100 examples डावन नमर आखा है और second semester में 100 में 44 नमर आखा है यहनि कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों समेश्टे में पासिंग नमबर आ आ है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दे कि अगर आपका सौव नमबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सो में से छथीश नमबर लाना होगा, जैबकि दोस्तों फॉस्ट में भावन नमर आया है, second semester में चोवावाँ नमर आया है, यहीं हिि्टरी के अंदर आपका दोनों semester में passing number आया है, क्योंकि दोनों semester में पासिंग नमर से उपर आया है, अब दोस्तों political science की बात की जाए, तो यहाँ पर दोस्तों आप देसकते हैं कि political science के अंदर आपका first semester में 100 में से बावा नमबर आ है और second semester में भी आपका 100 में से बावा नमबर हिया है यहनि कि political science के अंदर भी आपका दोनों semester में passing number आ है क्योंकि दोनों semester में आपका 36 number से उपर है अब दोस्तो sociology की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप दे सकते हैं कि sociology के अंदर आपका first semester में 100 में से 22 नमबर आया है और second semester में 100 में से 12 नमबर आया है यानि कि sociology के अंदर आपका first semester में तो passing नमबर आया है लेकिन second semester में आपका passing नमबर नहीं आया है अब दोस्तो फाइनट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्त अब दे सकते हैं कि पार्ट वर्न में 27 है, पार्ट टू में 27 है, पार्ट थिरी में 264 है और यहाँ पर दोस्तो ग्रान टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तो अब दे सकते हैं कि सप्लिमेंटरी दिखा रह और पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी इसका दोनों समेश्टे में पासिंग नमर आया है, यानि कि इसका हिस्टरी के अंदर और पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका दोनों समेश्टे में पासिंग नमर आया है, कोई दिकत नहीं है, लेकिन सोसिलोजी के अंदर भी देखेंग अगर आपका पासिंग नमर नहीं आता है तो उस करनी से में आपका बैक लग जाएगा अब दूसरे रेल्ड को देखते हैं और दूसरे रेल्ड के बाद हम समझते हैं यहां पर दूसर आप देसकते हैं आपके सामने दूसरा जल्टा है यहां पर दूसर आप देसकते हैं कि आ सेकेंड समेश्टर दोनों समेश्टर में अपसेंड दिखा रहा है यानि कि हिस्टरी का दोनों पेपर नहीं दिये गया है इसलिए यहां पर हिस्टरी का दोनों पेपर ना देने की वैसे यहां पर हिस्टरी का अंदर आपका दोनों समेश्टर में जो ही की अपसेंड दिखा अब दोस्तो प्रोलिट्राब साइस के बात के जाते हैं ती हाँ पर जूसतो उपश बात प्रो खो किने प्रोलिपो ने हैं कि इसको पॉरेटिकल साइस के अंदर आपका सлять सब्सक्राइब सो मेशनें ऊत बालर वियाली सेवार कार्स सवद्रा अब दोस्तो Hindi Literature की बात कि जाए तो यहाँ पर दोस्त आप दे सकते हैं कि Hindi Literature के अगर के अदर आपका फ़ॉस्ट समोचसे साथ आनी ही है और सेकेंड समेश्टब के में 16sstिन यहाँ है में 266 नमर आ है कि दोनो समेश्टे हं दोनों समेश्टब आपका 36 नमर से उपर है अब दोस्तो final की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्त आप दे सकते हैं कि part 1 में 264 है, part 2 में 340 है, part 3 में 216 है और यहाँ पर दोस्तो grand total की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्त आप दे सकते हैं कि 820 है और यहां पर दोस्तो रिजर्ट की बात की जाए तो यहां पर दोस्तो आप देसकते हैं कि supplementary दिखा रहा है यानि कि यहां पर bike लगा है अब दोस्तो यहां पर bike क्यों लगा है ध्यान समझेए यहां पर दोस्तो आप देसकते हैं कि यहां पर दोस्तो political science और hindi literature इसका दोनों समेश्टे में पासिंग नमर आया कोई दिकत नहीं है यानि कि प्रिटिकल साइस के अंदर भी इसका दोनों समेश्टे में पासिंग नमर आया है और हिंदी लिटिकल साइस के अंदर भी इसका दोनों समेश्टे में पासिंग नमर आया है यानि कि प्रिटिकल कि निस थो पैसे पाईर यहां पर दे सकते हैं तो पुछो की आदि और यहां पर दोस्तो जीग्राफिक अंदर आपका प्रेडिकल भी हुआ है यहां पर दोस्तो पुरेडिकल साइस की बात की जाए तो आपको पास होने के लिए सोवं से 36 नमर लाना होगा, जबकि दूस्तों फर्स समेस्टर में बावन नमर है, सेकंड समेस्टर में 74 नमर आए है, यानि कि पुरेडिकल साइंस के अंदर आपका दोनों समेस्टर में अच्छा खासा नमर आए है, अब दूस्तों सोसोलोजी की बात की जाए, तो यहां पर अब देशेते हैं कि सोसोलोजी के अंदर आपका फर्स समेस्टर में 100 में से 8 नमर आए है, और सेकंड समेस्टर में 100 में से 22 नमर आए है, यानि कि सोसोलोजी के अंदर आपका फर्स समेस्टर में पासिंग नमर नहीं आए है, यहां पर दूस्तों सोसलोजी के अंदर आपका first semester में passing number नहीं आया है जबकि second semester में passing number आया है क्योंकि second semester में आपका 36 number से उपर है अब दोस्तों जियोग्राफिक की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देसे कि जियोग्राफिक के अंदर आपका first semester में 75 में से 18 number आया है और second semester में 75 में से 30 number आया है तो यहाँ पर दोट्व 27 नमर से कम होने की बैसे यहाँ पर जीगराफीर बिए आपका sickness में पासिंघ नमर नहीं आ आ viral लिए अब दोस्तोंано आपकाइस से इसकते हैं कि आठ सो सताईस है यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दुझा है पहिल दिखा रहा है अब दुझा यहाँ पहिल के दिखाना ध्यान समझिए यहाँ पर दोस्तो आप दै सकते हैं कि political science के अंदर इसका दुझारो में पासिंग नमर आए है यहाँ पर दोस्तो इसको फिल किया गया है तो इस बात को याद देखें कि अगर आपका किसी एक्सवेट में दोनों समिष्टे में पासिंग नमर आता है और किसी दो समिष्ट के मिला करके अगर आपका दो समिष्टे में पासिंग नमर नहीं आता है तो उस condition में दोस्ता आपको फैल कर देजाएगा दोस्तो अगर आपको बीए गिजाम में पास होना है तो बस आपको एक पत याद रखना होगा कि अगर आपका 100 नमबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 100 में 36 नमबर लाना होगा अगर आपका 75 नमबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 75 में 27 नमबर लाना होगा अगर आपका 50 नमबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 50 में 16 नमबर लाना होगा